नमामि रामं रघुवंशनाथम। ये वीडियो डायबिटिक पेशेंट के लिए है कि डायबिटीज़ होते हुए हमें कौन-कौन सी ग्रीन वेजिटेबल्स खानी चाहिए। आप जैसा कि तस्वीरों में देख रहे हैं, इस वेजिटेबल का नाम है ब्रोकली। ये ब्रोकली वेजिटेबल डायबिटीज़ पेशेंट को काफ़ी हद तक मदद करता है उनके डाइजेस्टिव सिस्टम को सुधारने में और उनके शुगर लेवल को कम करने में। सेकेंड वेज है कॉलीफ्लावर, फूल गोभी, और थर्ड है स्पाइनक। स्पाइनक एक कमाल का वेजिटेबल है जिसमें पोटासियम के साथ साथ मैग्नीशियम भी मिलता है और वो मैग्नीशियम ब्लड शुगर को एनर्जी में बदलने में, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट में बदलने में काफ़ी मदद करता है। कॉलीफ्लावर भी काफ़ी मदद करता है और ब्रोकली भी मदद करता है। और इसके साथ साथ चौथा है बीटर गार्ड यानी करेला। करेला भी हम ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में बहुत मदद करता है। पांचवा है टोमेटो, छठवां है ग्रीन मिर्च, हरी मिर्च। इन सब में से हम कहेंगे स्पाइनक जो है पालक, काफ़ी मदद करता है, इसलिए कि पोटेशियम के साथ साथ विटामिन सी के साथ साथ उसमें मैग्नीशियम रहता है। वह मैग्नीशियम जो ब्लड शुगर को एनर्जी में बदलने में बहुत मदद करता है। बायोकेमिकल रिएक्शंस हमारे सिस्टम में होते रहती हैं और बायोकेमिकल रिएक्शंस जो होती हैं इन द प्रेजेंस ऑफ 35 से ज़्यादा रिएक्शंस हैं बॉडी में जिसमें कि मैग्नीशियम का काम पड़ता है और वो मैग्नीशियम सप्लाई होता है पालक के द्वारा, स्पाइनक। वो वो मैग्नीशियम कॉलीफ्लावर में भी ज़्यादातर मात्रा में है, वो मैग्नीशियम ब्रोकली में भी है। आप इस तरह से ब्रोकली को लेकर के काफ़ी हद तक अपने मैग्नीशियम सप्लीमेंट को पूरा कर सकते हैं। कद्दू, कद्दू भी एक ऐसी सब्जी है जो कि डायबिटिक पेशेंट को पोटाशियम सप्लाई करने में अग्रणी है। इस तरह से आप देखेंगे कि आप को ग्रीन वेजिटेबल्स के द्वारा आप अपने शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं। कोरिएंडर, धन, धनिया पत्ता, नींबू और टोमेटो। लाल टमाटर जिसमें कि लाइकोपिन की मात्रा ज़्यादा मिलती है, वो हमारे सिस्टम को हेल्दी बनाने में काफ़ी मदद करता है। और टमाटर में भी मैग्नीशियम मिलता है। ये इस तरह से आप अपने शुगर को सब्जियों के द्वारा कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहला नाम अगर आप हमसे पूछेंगे तो मैं बोलूँगा स्पाइनेक का है। स्पाइनेक यानी पालक। पालक को दाल के रूप में, खिचड़ी में डाल करके, पनीर के साथ, आलू के साथ। आलू अगर ताज़ा है तो डायबिटिक पेशेंट खा सकता है। ताज़ा आलू, कोल्ड स्टोरेज का आलू जिसमें कि डाइसेक्राइड की मात्रा कम और डाइसेक्राइड बदल करके मोनोसेक्राइड हो जाता है, वो हार्मफुल है। Fresh potatoes can be eaten by the diabetic persons. Spinach is full of magnesium and zinc with vitamin C. हरी मिर्च is also very nourishing agent for our system, for the diabetic patients. Cauliflower is very very good thing. Broccoli, you may enjoy it. आप ब्रोकली खा सकते हैं। ब्रोकली से आपको काफ़ी हद तक मदद मिलेगी और ये ब्रोकली आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में काफ़ी हद तक मदद कर सकता है। इन सब्जियों के लेकिन एक ध्यान रहे, ये सब्जियां सीजनल सीजन में ही खाई जाएं। अन्य सीजन में ज़बरदस्ती उपजाई गई सब्जियों में न्यूट्रिएंट का अभाव होता है और पेस्टिसाइड्स के ज़्यादातर उपयोग से ये सब्जियां खुद ही जहर बन जाती हैं। पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड इनके ऊपर जो पड़ता है, इन सब्जियों इन सब्जियों का न्यूट्रिएंट वैल्यू ख़त्म हो जाता है। आप इस चीज़ को ख्याल रखें कि इन सब्जियों को आप सीज़न में ही खाएं। अभी जाड़े का मौसम है, आप टमाटर देख रहे हैं, हरी मिर्च देख रहे हैं, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अभी आपने ब्रोकली को देखा, कोरिएंडर लीव्स को देखा, आप ये सारे के सारे बहुत।